हेलो एवरीवन, आइए आज की इस वीडियो में हम डिस्काउंट निकालने के लिए सीखने वाले हैं। ओके, तो मान लीजिए फॉर एग्जांपल किसी वस्तु का जो प्राइस है यानी कि दाम है वो छः सौ निन्यानवे रुपया है। अब आपको उस वस्तु पर 20% का डिस्काउंट यानी कि छूट दिया जा रहा है। ओके, तो इसे हम दो मेथड से निकाल सकते हैं। ओके, तो सबसे पहले हम इसे पहले मेथड से निकालते हैं। ओके, तो यहाँ पे आपको समझने वाली बात है, यहाँ पे अगर आपको वस्तु पर कोई छूट नहीं दिया हुआ होता यानी कि कोई भी डिस्काउंट नहीं दिया हुआ होता तो आपको 100% उस वस्तु का आपको देने होते, यानी कि 699 का 699 रुपया आप देते, यानी कि 100% आप देते। ठीक है, तो अब आपको क्या किया जा रहा है कि 20% ऑफ यानी कि डिस्काउंट दिया जा रहा है। ठीक है, तो यानी कि 20% आपको डिस्काउंट दिया जा रहा है उस वस्तु पे। ओके, यानी कि उस वस्तु पे जो, उस वस्तु का 20% जो भी रुपया होता है वो आपको नहीं देने हैं। ओके, इसका मतलब तो यही है। तो हम क्या करेंगे, 699 का 20% हम निकाल लेंगे। ठीक है, यानी कि 699 में जो भी 20% आएगा उतना रुपया क्या होगा, 699 में माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, 699 का 20% हम लोग निकाल लेंगे। ठीक है, 699 का कितना परसेंट, 20%। ठीक है, तो आइए निकालते हैं। तो 699 गुना 20, अच्छा परसेंट, परसेंटेज यहाँ से हटाएंगे तो नीचे 100 आ जाएगा, क्योंकि परसेंटेज का मतलब 100 होता है। ठीक है, अब देखिए ये जीरो से ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, अब ऊपर में क्या बचेगा आपका, 699 गुना दो, तो 699 गुना दो आप कर दो तो ये आपका आता है तेरह सौ अंठानवे, और नीचे कितना बचा हुआ है 10। ठीक है, अब जब इसे भाग दोगे तो ये आपका आ जाएगा तेरह सौ एक सौ उनचालीस दशमलव आठ पैसा, यानी कि लगभग में 80 पैसा इसे आप मान के चल सकते हो। ठीक है, यानी कि अब आपको उस वस्तु का जो भी दाम है, यानी कि छः सौ निन्यानवे रुपया दाम था ना टोटल, तो उसमें आपको एक सौ उनचालीस रुपया अस्सी पैसा आपको डिस्काउंट मिलेगा छः सौ निन्यानवे रुपया में। ठीक है, तो हम क्या करेंगे, जो, जो इसका मेन प्राइस था छः सौ निन्यानवे रुपया, उसमें हम क्या करेंगे एक सौ उनचालीस दशमलव अस्सी पैसा हम घटा देंगे, आठ पैसा नहीं, इससे लगभग में अस्सी पैसा मान के हम लोग चलेंगे। ओके, तो रियल प्राइस कितना था जी, छः सौ निन्यानवे। ठीक है, तो छः सौ निन्यानवे में बीस परसेंट हम लोग निकाले तो आया एक सौ उनचालीस दशमलव आठ पैसा, यानी कि लगभग में इसे हम अस्सी पैसा भी मान करके चल सकते हैं। ठीक है, ओके, कोई दिक्कत यहाँ तक नहीं है। जब इसे आप माइनस करोगे तो ये आपका आएगा पाँच सौ उनसठ दशमलव दो। ठीक है, यानी कि बीस पैसा, ये भी आप इसे मान के चल सकते हो। ठीक है, यानी पाँच सौ उनसठ दशमलव बीस बीस पैसा आपको देने होंगे उस वस्तु का बीस परसेंट ऑफ करने के बाद, यानी कि डिस्काउंट देने के बाद अब आपको टोटल इतना रुपये देने होंगे। ठीक है, तो ये तो हो गया पहला मेथड। अब हम लोग चलते हैं दूसरे मेथड में। ओके, अब आइए इसे हम सेकंड मेथड से बनाते हैं, ठीक है। तो देखिए वस्तु का दाम 100% कितना था, छः सौ निन्यानवे रुपया, तो 20% ऑफ किया जा रहा है, यानी कि 80% अब आपको उस वस्तु का देना होगा। ओके, 100% में 20% डिस्काउंट मतलब 80% आपको देना होगा। तो यहाँ से आप डायरेक्ट सेकंड मेथड में निकाल सकते हो, 699 का 80% क्या कर रहे हो आप, दे रहे हो, ठीक है। 80% 699 का आपको देना होगा, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, 699 गुना 80% इसका मतलब 100 होता है तो नीचे 100 आ जाएगा, यहाँ से ये जीरो ये जीरो कैंसिल हो जाएगा। इसके बाद आपको करना क्या है, छः सौ निन्यानवे निन्यानवे गुना आठ कर देना है। तो छः सौ निन्यानवे गुना आठ हमारा हो जाता है पाँच सौ बिरानवे, और नीचे क्या बच गया आपका, दस बच गया, ठीक है। तो इससे आप भाग दोगे तो पाँच सौ उनसठ दशमलव दो यानी कि दो पैसा यानी कि बीस पैसा आपको पे करने होंगे, ठीक है, अब इस वस्तु पे, ठीक है। तो सेकंड मेथड बहुत ही ईजी था, जितना भी डिस्काउंट है क्या करो आप उस, उस सौ परसेंट में डिस्काउंट को क्या करो माइनस कर दो, और फिर जो रियल प्राइस है उससे आप उतना परसेंट आप निकाल लो, ठीक है। तो इस प्रकार ईजिली आप सेकंड मेथड से आप निकाल सकते हो। ओके, तो कौन सा मेथड आपको ज़्यादा बेस्ट लगा आप कमेंट कीजिए। इसी तरह आपको वीडियो पाना है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। सो आज के लिए इतना ही, सो थैंक यू.